या सहरों की यह भी विरोदाबास रहा या तो आप गाउं का विकास कर सकते हो या सहर का कर सकते हो मोदी जी ने यह भी सिद्ध कर दिया गाउं दुनिया में सबसे अच्छे गाउं बन सकते हैं गाउं से कोई पलाय नहीं होगा और सहर भी दुनिया में सबसे सुविधा पूर सेरों बन सकते हैं स्मार्ट सीटी बन सकते हैं यह सीध दिखिया गरीब कल्यान और अर्थतंत्र का विकास दोनों के बीच में भी बहुत बहुत कई बार कई सरकार कई अर्थसास्त्री कई पंडी कहते रहे कि जो अर्थसास्त्र का मतला अर्थतंत्र का विकास करना है तो घरीब कल्यान को छोड़ना पड़ेगा मैं आज सब के सामने कहना चाहता हूं हर किसान को हर साल छे हजार रुपया देना हर गरीब को सभी प्रात्मीक सुविदाएं एक साथ दे देना और अर् भाई और मैंनों आज एक संदेश लेकर जाईएं यहां से 130 करोर की 140 करोर की जंता के बीच में मोदी जी को तीसरी बार प्रधान मंत्री देश की जंता बनाए हमारा अर्थतंत्र भी तीसरे नंबर पर आ जाएगा इसंदेश लिकर हमने जाना है इसी तरह से इसी तरह से एक द्वंद चालू रहा कि विदेश निती अगर दुनिया को मित्र बनाना है तो देश की सुरक्षा में थोड़िया बहुत कंप्रोमाईज करना पड़े यह बहुत लंबा भाईस का विश्व है आजादी के बाद तुरन शुरू हुआ और सारे पंडित सुरक्षा निती और विदेश निती के बीच के ध्वंद में फस्ते रहे मोदी जी ने एत्ताई कर लिया और करकर दिखाया कि सरहत की सुरक्षा देश की सुरक्षा हमारी सबसे पहली प्रायोरिटी है और आज ये करने के बाद देश को सुरक्षित करने के बाद मोदी जी ने भारत को विश्व मित्र के रूप में प्रस्ता भित्या वसुदेव कुटुम्बम का हमारा सुत्र को उन्होंने मीचे दिका मित्रों इंडी एलायंस और कॉंग्रेस पार्टी इसकी देंट किस देश के लोगतंतर की स्पिरिट को खतम कर देश के लोगतंतर को ब्रस्ताचार, परिवारवाद, तुरुष्टी करण और जाती वाद से कलर्ड कर दिया कभी भी स्वतंतर रूप से जन्मत उभर करना आए इस प्रकार की लोगतंतरिक व्योस्ता करने में परिवारवादी पार्टिया लगी रही मोदी जी ने दसी साल में ब्रस्ताचार, परिवारवाद, तुरुष्टी करण और जाती वाद को समाप करकर विकास की रादनिती को मध्य बिंदू में लाया जिसको देश की जन्ता ने सिका रहा है मितरो आज मैं आज आप सब के माध्यम से करोरो भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरताव को कहरें आया अगला चुनाव दो खेमे पडे हुए है महा भारत के युद्ध में जैसे पांडव और कव्रव के खेमे पडे थे इसी तरथ चुनाव के पहले दो खेमे पडे एक खेमा है मोदी जी के नेतृत में बीजे पी के नेतृत में NDA का गठ बंदन और दूसरा है कॉंग्रेस के नित्रूतों में सारी परिवारवादी पाटियों का इंडी एलायंस देश को ये दोनों में से एक को चुनना है इंडी गटबंदन एक गमंडिया गटबंदन भरष्टाचार परिवारवाद और तुरूस्ट्री करण की राधनिती का पोशक और भाजपा और एंडिये का गटबंदन राष्ट्र प्रथम के सिद्धांत पर चलने वाला गटबंदन है देश की जनता को ताई करने वाला करना है ये परिवारवादी पार्टियां चाहिए ये भरष्टाचार की पोशक पार्टियां चाहिए तुरूस्ट्री करने वाली पार्टियां चाहिए और देश के लिए जान नोचावर करने के लिए तेयार भारतिय जनता पार्टी चाह मित्रो यह जो एलाइंस हुआ है एलाइंस ऐसे ही नहीं होता है एलाइंस जब सोच समान हो विचार समान हो सिद्धान समान हो तब होते हैं यह इंडिय अलाइंस जो बना है यह पूरा का पूरा इंडिय अलाइंस कॉंग्रेस के नित्रूतों है मैं आज आपको कह सकता हूँ इस देश में ब्रस्टाचार की जनत कॉंग्रेस पार्टी है और इस देश में ब्रस्टाचार का पोशन भी कॉंग्रेस पार्टी ने किया है मित्र दस साल यूपीय के ले लिजिए कॉल ब्लोक आवंटन, कोमन बेल्ट गेम का गोटाला, टूजी गोटाला, सारदा चिटफन का गोटाला, हिमाचल में सेवो की बिक्री का गोटाला, आयन एक्स मीडिया का गोटाला, एरसेल मेक्सिक का गोटाला, अंत्रीक्स दिवास का गोटा ला, land for job का गोटा ला, पंचकुला और घुडगाओं में, गुमी आबंटन का गोटा ला, जम्मो कसमीर cricket association का गोटा ला, embryo deal, basic trainer विमान में गोटा ला, hawk air körीदी में गोटा ला, submarine का गोटा ला, August, August of wasteland का गोटा ला, befores का गोटा ला, बोपाल घेसकान से चंदा उगाने का गोठाला कि कॉंग्रेस पार्टी हमारे यहां ऐसा कहते थे कि किसी भी तत्व का व्याप आकास भूमी और पाताल तक होता है मगर इन्हों ने तो आकास से भी आगे जाकर अंत्रिक्स में भी गोठाला किया बूमी से आगे जाकर पातान में खदानों का भी गोठाला किया और समंदर को भी नहीं चोड़ा वहाँ सब्मरीन का भी गोठाला कर दिया जब नल थल अंत्रीक्स हर जगे एक कॉंग्रेस ने घोटा ले किये और इंडी एलाइंस का नित्रुत्व कॉंग्रेस के हाँ मैं देश की जनता को यह कहना चाहता किस प्रकार की सरकार एक और यह लाखो करोड के घपले गोटाले करने वाली कॉंग्रेस है और दूसरी और 23-23 साल से राज्य सरकार और केंद्र सरकार में मुख्या रहने के बाद भी हमारे विरोधी भी एक कानी पाई का अरोप न लगा सके ऐसा नेतुत्वा नरेंडर मोधी काने कि देश की जनता ने मित्रो देश की जनता ने ताई करना है कि देश का भविश्य यह ब्रश्ट्राचारियों के हाथ में सौंपना है या नक्षिक प्रामानिक व्यक्ति जिस पर दुस्मन भी आरोप नहीं कर सकते ऐसे नरेंद्र मोधी जी को सौंपना है और मित्रो एक कहावत है बड़े मियां तो बड़े मियां छोटे मियां भी सुभान अल्ला जब कॉंग्रेस पार्टी इतना ब्रश्टाचार करती है तो साती बला क्यों बाकी रहेंगे आम आदमी पार्टी आपकारी जखात का गोटाला लोगों के उपचार में मोला क्लिनिक का गोटाला देर सारे गोटाले किया लोगों के मेडिकल टेस्ट करने में भी गोटाला किया और आज उनका सारा नेतुरत्वा कोड से भागता है, कोड से भागता है, एजंसियों से भागता है जारखण में एक MP के घर से साड़े 300 करोड रूपया जब्त होता है 36 गड में महादेव के नाम से जुवा खिलाने का एक घोटा लाता है DMK के मंत्रियों के घर से करोडों रूपया बरामद होता है Trunumol Congress के मंत्रियों के घर से अनेक करोड रूपया 55 करोड ते एखी स्तान पर से अनेक करोड करोड के गोटाले बाहर है और लालु जी सजा अपता है और अभी भी एक एक नही नही ब्रश्टाचार की एफायर उन पर हो रही है इतने पूरा इंडी एलायंस एक कॉंग्रेस पार्टी के नेत्रुतों में गमंडिया गटबंदन एक पूरा ब्रश्टाचार से लिप देश की जनता नेताई करना है ब्रश्टाचार के दूसन को समाप्त करने वाले नरेंद्र मोदी जी को मेंडेट देना है या ब्रश्टाचार ही जिनका धर्म है ऐसे इंडी एलायंस को मत देना है इस देश की जनता नेताई मित्रो परिवारवाद अभी धेर सारे पत्रकार कुछ मीडिया चैनल इंडी ए अगर मुझे कोई कहे कि इंडी एलायंस क्या है तो मैं इसकी एक ही व्याख्या करता हूं साथ परिवारी परिवारवादी पार्टियों का घठ बंदन इंडी एलायंस है इससे ज्यादा कुछ नहीं है जो अपनी पार्टी के अंदर डेमोक्रेसी नहीं स्थापित कर सकते व आपकी पार्टिया लोगतंत्रिक पार्टिया नहीं है आप देश के लोगतंत्र का रक्षा नहीं कर सकते एक और मोदी जी के नेत्रुतों में डेवलप्मेंटल एलायंस है और दूसरी और राहुल जी के नेत्रुतों में डाइनेस्टिक एलायंस है डेमोक्रेटिक एलायंस developmental alliance और dynastic alliance के बीच में देश की जनता को पसंद करना है मुझे विश्वास है कि एक और मोधी जी देश के और गरीबों के विकास के लिए काम करें और दूसरी और अपने परिवार की चिंता करने वाली पार्टिया है देश निस्चित रूप से विकास की राजनिती करने वाली भारतिय जनता पार्टिय और NDA को सिलेक्ट करेगी इसका मुझे पुरा विश्वास देखें साब इनके राजनिती में उद्येश क्या है मोधी जी कहते है महान भारत की रतना हो 2047 तक का लक्स रखा आत्मनिर भर भारत की रतना हो 2047 तक का रक्स रखा सोनिया जी का लक्स राहुल जी को पीएम बनाना पवार साब का लक्स बेटी को सीएम बनाना ममतादीदी का लक्स बतीजे को सीएम बनाना स्टालीन का लक्स अपने बेटे को सीएम बनाना लालू प्रसाद जी का लक्स अपने बेटे को सियम बनाना उद्धाव ठाकरे का लक्स अपने बेटे को सियम बनाना और मुलायम सिंग जी बेटे को बना कर ही गए है अब मुझे एक बात बताईए कारेकरता भाईयो बेनो जिनका लक्स ही अपने बेटे बेटी भती जो का कल् हो वो घरीब का कल्यान कर सकता है क्या कभी नहीं कर सकता है जिनका लक्स ही अपने परिवार के लिए सकता अध्याना हो वो देश का कल्यान कर सकता है क्या कभी नहीं मित्रो इस देश के अंदर तू जी थी जी और फोर जी पार्टिया है तू जी से मतलब आप तू जी घोटाले से नहीं है तू जनरेशन पार्टी थी जनरेशन पार्टी फोर जनरेशन पार्टी चार-चार पिडी तक नेता नहीं बदलता है चार-चार पिडी तक नेता नहीं बदलता है, क्यूं भई? देश के किसी युवा में कौवत नहीं है, वो आगे नहीं बढ़ सकता, ना जी वो नहीं बढ़ सकता, थोड़ा आगे बढ़ गया, तो उसका हस्र कर देंगे, कई सारे लोग ऐसे हस्र की हुए है, भारतिय जनता प द्रश्टी का वहाँ कोई महत्व नहीं है, वहाँ केवल और केवल आप कहां जन में इसका महत्व है, मित्रो, मैं आज आप सब के माध्यम से डेश की जनता को पूछना चाहता हूं, अगर भारतिय जनता पार्टी, परिवारवादी पार्टी होती, तो एक चाह बेचने वा मित्रो लोक तंटर के अनदर ये बहुत जडरूरी है, सब को समान अउसर मिले, सब के अंदर इस्वरदत-सक्तियां जो पढ़ी हैं, वो इस्वरदत-सक्तियों के अधार पर उसको आगे बढ़ने का मौका मिले और वो केवल और केवल भारतिय जनता पार्टी में विद्यम जैनो मोदी जी एक घरीब परिवार से घरीब मतलब आप कल्पना नहीं कर सकते इतने घरीब परिवार से इस देश के सन्मान ये प्रधान मंत्री बने जिनों ने पुरे विश्व में देश को सन्मान दिला है गवरों दिला है प्रस्तापी इस देश की राष्ट्रपती एक ज प्रधान मंत्री जी ने भारती जनता पाटी ने एक घरीब आदिवासी की बेटी को महा महीम द्रवपदी मुर्मू बना कर सभी आदिवास्यों का सन्मान इस देश का उप्राष्टपती एक किसान का बेटा खेट जोतने वाले का बेटा इस देश का उप्राष्टपती बना ह मित्रो मैं खुद कह मानता हूं कि भारतिय जनता पार्टी में बूत का काम करने वाला इक व्यक्ति देश का प्रधान मंत्री भी बन सकता है राष्टपति जी और यह केवल और केवल भारतिय जनता पार्टी में एस अहुलियत उपलब्द है क्योंकि हमने हमारी पार्टी को ल देश का कल्यान नहीं कर सकती केवल और केवल राष्ट्र प्रथम के नारे के साथ आगे बढ़ रही भारतिय जनता पार्टी मोदी जी के नेत्रूत में आगे बढ़ रही भारतिय जनता पार्टी ही देश का कल्यान कर सकती मित्रों इस देश में जब से हमारा समिधान बना हमा आज से नहीं, हजारों सालों से, पंथ निरपेक्षता के अधार पर, बीन संपरजाईक्ता के अधार पर, चलता रहा। राज्ये का कभी कोई धर्म नहीं होता है, सब को अपना धर्म मनाने की, मानने की और उसका अनुसरन करने की छुट्टी भी है, मुक्टी भी है, परंटु कॉंग्रेस पार्टी ने वोट बेंक की रचना करने के लिए सम्विधान की उद्दात भावनावों में भी विकृती दालकर पंध निर्पेक्स्ता को थुष्टी करन की राजनीती से दुसी किया, मित्रों, मैं आज आप सब के सामने कहना चाहता हूं, एक कॉंग्रेस पार्टी जिसने बगवान श्री राम के अस्तिच्व को नकारा, और अफिडियेट पर नकारा, बाद में उनको अफिडिय वापिस लेट, तिपल तलाक का कानून, जो केवल और केवल महिलाओ को, मुस्लिम महिलाओ को, उनके अधिकार देने का कानून है, इसका आपने विरोध किया, यू सी सी, जो कॉंग्रेस के समय में ही, सम्विदान निर्माता एक लक्स देश के लिए रख कर गए थे, उत्रा दारा 370, जब सम्विदान बना, तब एत्ताइधा के टेंपररी, टेंपररी का मतलब है, उचीत समय पर उसको हटा देना, मगर 17 साल तक उचीत समय आया नहीं, दारा 370 के कारण, कस्मीर के अंदर अलगावाद बढ़ा, उग्रवाद बढ़ा, पाकिस्तान को अंदर पैर र मगर तुष्टी करण की राधनिती ने धारा 370 को हटाने नहीं दिया, इस देश की जनता ने मोदी जी को दिशरी बार पून बहुमत या, पांच अगस्त 2019 को मोदी जी ने धारा 370 को समाप्त कर दिया, और आज का समीर एक नए यूग के साथ आगे बढ़ा, पीए फाई प मेडे बयान किये, दक्सीन भारत की महान परंपरा, तमिल नाडू की महान परंपरा, पवित्र सेंगोल को, हमने पारलामेन के अंदर बड़ी पवित्रता से प्रस्तापीत किया, इसका भी कॉंग्रेस पार्टी और उनके साथियों ने विरोध किया, यह जहां भाजपा पर पहला अधिकार माइनोरिटी का है, यह मान्यता रखने वाले है, मोदी जी का कहना है, देश के खजाने पर पहला अधिकार घरीब का है, दलीत का है, आदिवासी का है, पिछडे, जाकिर नाई को मेसेंजर और पीस का सर्टिपिकेट देते हैं, बगवा अतंगवाद के नाम से पूरे सनातन धर्म को बदनाम करते हैं, और मित्रो अंतिम चरम सिमा तो तब आ गई, जब शाड़े पांच सो साल के बाद इस देश में उत्सव का क्षण आया, रामलल्ला का प्रदान मंत्री जी प्राण प्रतिश्टा करने वाले थे, रामलल्ला मंदीर की प्राण निती करना रही माना इसको ठुकरा दिया, मैं आज यहां से कॉंग्रेस पार्टी को चेताव नहीं देना चाहता, आपने रामललल्ला की प्राण प्रतिश्टा के निमंत्रन को ठुकरा कर केवल यह इतियासिक पल में हिस्सेदार होने से आप नहीं कत्राए हैं, आपके पूर कर लिया है, देश की जनता इसको देख भी रही है और याद भी रही है, मित्रो, खेर, वो आये ना आये, भारतिय जनता पार्टी तुरुष्टी करन में नहीं मानती है, मैं आज इस महान अधिवेशन के सामने कहना चाहता हूं, किसी भी लोगतांत्रिक देश में भी बहुमत समाद ने अपनी स्रद्दाओं के निर्वहन के लिए इतनी लंबी कानूनी लड़ाई नहीं लड़ी है, 75 साल तक हम कानूनी लड़ाई लड़े और संपून लोगतांत्रिक तरीके से हमने राम मंद्री का निर्मान किया, इसका संपून यस हमारे प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को जाता है, भाई और बेनों, एक कॉंग्रेस पार्टी और इंडी अलाइंस वाले, हम पर आरोप लगाते हैं, कि भारतीय जनता पार्टी, अस्थृता भेलाती है, मैं तो ज्यादा जवाब नहीं देता मगर चुनाव का समय आया है जन्टा के सामने सच रखना चाहिए मैं आज ये कहने आया हूं कि कॉंग्रेस पार्टी की कभी से जब से इंदिराजी प्रदान मंत्री बनी तब से ना लोगतंत्र में स्रद्धा है ना लोगतंत्रिक तक्रि इन्होंने नियाएपाली का बिरोकसी, मीडिया, चुनावायोग, कैग जैसी सभी सम्विधानिक संस्ताओं का दज्यां उढ़ाने का काम किया है इमर्जंसी ये आपकी ही देन थी साहब आप भूल जाते हो पूरे देश को जैल खाना बना कर रख लिया था पूरा विपक्स जैल के अंदर बन था और आर्टिकल 356 सरकारे तोडने का जो रेकोर्ड आज से मैं बहुत सोच समझ कर मेरा स्टेटमेंट करता हूँ आज से सो साल बाद भी कॉंग्रेस पार्टी का रेकोर्ड कोई तोड नहीं पाएगा इतनी सरकारे आपने घिराई मित्रो कॉंग्रेस पार्टी ने 90 बार आर्टिकल 356 का प्रयोग किया पचास बार अकेली इंदिरा घांदी जी ने किया 40 ख्षेत्रिय दलों की सरकार एक कॉंग्रेस पार्टी ने गिराई तीन केंद्र की सरकार चौधरी चरण सिंग चंद्र सेखर जी देव गोडा जी और गुजराल इस चार सरकारों को गिराने का काम भी कॉंग्रेस पार्टी ने किया है और मित्रों यह हमें कहते हैं जुडिये सेरी कोई फैसला देगी न्याई करेगी तो इस पर टिप्पिनिया करकर जुरी सरी को डराते हैं मैं कॉंग्रेस पार्टी को याद कराता हूँ 1973 में तीन वरिष्ट जजों को कुदा कर जस्टिस सैलत जस्टिस ग्रोवर और जस्टिस हेगडे को कुदा कर आपने एंड्रे को सर्वोच नायदिस बनाया क्यूंकि आप राइबरील का फैसला आपके खिलाप आ गया था मित्रों हमने कभी जुड़ी शरी के खिलाप इस प्रकार के सड़ी अंतर नहीं किये मित्रों कॉंग्रेस पार्टी इस देश में अस्थीरता की जनक है और स्थीरता अगर कोई दे सकता है तो केवल और केवल भारतिये जनता पार्टी दे सकते हैं हित्रों अभी अभी देश में हम चुनाव में जा रहे हैं हिंसा कहा होती है मैं आग देश के मिडिया को भी कहना चाहता हूं हिंसा की बात आप करते हैं कौन से राज्यों में चुनावी हिंसा होती है कौन से राज्य में पोलिटिकल हिंसा होती है मैं आग देश की जनता को गिनाना चाहता हूँ केरल हमारे सो से ज़्यादा कार्यकृता सहीद हो गए 300 से ज़्यादा कार्यकृता अपाहीज हो गए किसका साशन है इंडी इलाइस का साशन है बंगाल सेकरो कार्यकृता मौत के घाट उतार दिए गए हमेशा चुनाव में धांदली गपे बाजी और हिंसा होती रही थी किसका वहां राज है ममता दिदी का राज है इंडी एलाइंस का राज है बिहार में भी जंगल राज था तब 100-100 किलोमेटर दूर मत पेटियां मिलती थी किसका राज था इंडी एलाइंस का राज था U.P. में भी चुनाव का रेगिंग होता था, हमारी सरकारों में कभी रेगिंग नहीं हुआ, किस की सरकार थी? आप की सरकार थी? मित्रो, आज भारतिय जनता पार्टी के हजारों करेकिता हुआ। गमंडिया गटबंदर है इंडी एलायंस है। भाई और बेनों, ये कॉंग्रेस का साशन था। आजादी के वक्त, कॉंग्रेस ही देश की और से नगोशेट कते। तब ही देश का विभाजन हो। और आज भी कॉंग्रेस की विभाजन कारी रूती राजनितिक फाइदे के लि खुले आजम देश के दो टुकड़े करने की बात करते हैं। कॉंग्रेस पाटी से कंनी भी नहीं काटती है। ये बताता है कि कॉंग्रेस पाटी इसका समर्दन करते हैं मा भारती का अपमान करने वाले जॉर्ज पुनिया का कॉंग्रेस के राजकुमार आसिरवाद लेते हैं जॉर्ज सोरेस जो भारत विरोधी है वो उनका समर्धन करता है कोईम तुर्बंबलाश को इंडी एलायंस इसके गुनेगारों को रिहा कर देती है और कॉंग्र जब दारा 370 मोदी जी ने हटाई राहूल गांटी का 370 के समर्धन में जो बयान था वो पाकिस्तान ने उनाइटेड नेशन में कोट अनकोट करकर चुर्द शर्म करो संब करो कॉंग्रेसी आपके देश के खिलाप आप विदेश में जाकर बोलते हो देश के प्रदान मंत् जनसद देश के लोकतंत्र की निंदा विदेश में जाकर करते हो और धारा 370 महत्वपून चीज को आपने पाकिस्तान को युएन में हथ्यार देकर देश द्रों का एक उदारन सेट किया है मित्रों और मैं देश की जनता को एक विबाजन कारी प्रवती जो आजादी के वक कि कॉंग्रेस के सेहजादे को किसीने एक बासन लिखकर दे दिया है उनका तय है हर भासन वो नौ महने तक बोलते ही रहेंगे 9 महने के बाद स्क्रिक बदलता है उतनका अभी उनके हाथ में OBC का बातर किसी निया ठमा दिया हे हर जगह OBC को बित्टे है क्या किया है उसका जरा ध्यान कर लो आप जो बोल रहे हैं वो वो आपके ही खिलाब जा रहा है मैं आज आप सभी को बताना चाहता हूं 1957 में काका साहिब कालेरकर कमिटी ने पिछडों के लिए रिपोर्ट दिया कॉंगरेस पार्टी ने इसको कभी इंप्लिमेंट नहीं किया मंडल आयोग बना 1980 में मंडल आयोग को इंदीराग गांधी ने ठंदे बस्ते में डाल दिया 1990 में जब इंप्लिमेंट एंचन की बाड़ी आई विपस के नेताय नाते राजीव गांधी ने पार्लामेंट में इसका विरोध किया और मित्रो ओडिसा में और जवालाल जी में 1951 में जातिवादी सर्वे का विरोध किया था और भारतिय जनता पार्टी ने क्या किया मैं पिछडा समाज की बात करता हूं बड़े गवरव के साथ बात करता हूं मित्रो हमने इस देश को गवरव हो इस तरह से अतीप पिछडी जाती का प्रधान मंट्री देने का काम भारतिय जनता पार्टी ने आज देश में पहला म मोधी जी ने दिया केंद्रिय विध्याले नवदय विध्याले साइनिक स्कूल और मेडिकल एंजिनरिंग के डाखलों में 27 प्रतिशत आरक्षन पहली बार नरेंद्र मोधी जी ने दिया OBC की चात्र वुद्धी में 33 प्रतिशत की वुद्धी नरेंद्र मोधी जी ने की IIT में OBC की चात्रों की ट्विशन भी को माप करने का निने देश के प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी ने किया नीट की परिक्सा में OBC बच्चों का पहली बार अगर आरक्षन हुआ तो नरेंद्र मोधी जी ने किया पेंट्रोल पंप और घेस की एजन्सियों में सताईत प्रतिशत पिछड़ा फर्क को आरक्षन देने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया और जितनी भी जितनी भी गरिब कल्यान की स्की में बनी है उस सब में सबसे बड़ा बेनिपीचरी अगर कोई है तो दलीत पिछड़ा और OBC भाई है राहूल गांधी आप हमें क्या OBC का कल्यान सिखाते हो हम तो समाज के हर वर्ग को साथ में लिकर चड़ते है जो पिछड़ा है उसको ज्यादा मिलता है जो अकड़ा है वो अपने आप अपना शेहर जाने दीता है मुदी जी ने इस देश की जनता का हवान किया जी को सूख है संपती है इस्वर की कुपा है वो अपनी घैस की सबचिड़ी छोड़ दे दो करोड से ज्यादा लोगों ने घैस की सबचिड़ी अपने आप क्याद करी मुदी जी ने करोडों घरीबों को क्रियो कोश गैस दे इसके आधार पर रादनीती करते थे इसके आधार पर अपनी रादनीती को आगे बढ़ाते थे उनका स्वपन ए चार आधारों पर सत्ता थियाने का स्वपन मोधी जी ने चूर चूर करकर रख दिया अब इस प्रकार के कलुशित मेंडेत वो प्राप्त नहीं कर सकते हैं आज दस साल में देश, महान भारत, विक्सित भारत का स्वपन लेकर आगे बढ़ रहा है, दूर दूर तक सत्ता प्राप्तिक की संभावना आज गमन या गटमंडन को नहीं देखती है, इसके लिए वो लोग डिनायल मूर में आगे, हर चीज में विरोध करते हैं, दारात 370 और प कर्मिसन का विरोध किया, कस्मीर में गुरजर, बकरवाल, पहाड़ी, वालमिक्यों को रिजर्वेशन देने का विरोध किया, नारी सक्ति वंदन अधिमियम में भी कई सारे व्यवध्यान खडे किये, हिंदू सर्नाथियों को नागरिकता देने का सेख, सिये का बील इसका विरौध किया एक डेसे टेक्स GST का विरौध किया धलीत को राष्टापति बनाना अधिवासी को राष्टापती बनाना आपने आम सहमती नहीं zwar ने दी उस वक्त भी देश से साक्ष मागे थे, सर्म करो सम्ण करो, सैना के जवान की सहादत पर आप साक्ष मागते हो, मित्रो भारत ने वैक्सिन का निर्मान किया, सो से ज्यादा देशों में हमारा वैक्सिन गया, वैक्सिन के माध्यम से आज 140 करूर का देश कोरोना से सुरक्सित उसको भी मोदी वेक्सिन करकर आपने बदनाम करने का प्रयास किया मगर देश की जनता ने भी आज भी कोई वेक्सिन लेने जाता है तो कहता है मोदी वेक्सिन दे दो भाई मेरी इम्मिनिटी खतम हो Digital Economy, Direct Benefit Transfer इसका विरोध किया नई संसद बनाई इतनी भव्य संसद देखकर आज पूरी देश की जनता पुलकी थे गवरानवी थे इसका भी आपने विरोध किया कर्तवयपत बना आपको राजपत नाम अच्छा लगता था कर्तवयपत का भी विरोध किया बारत मंदपम में कौट से उसको रोकने का प्रयास किया यसो भुमी को भी रोकने का प्रयास किया डाटा प्रोटेक्शन का विजनरी बिल इसका भी विरोध किया और अंत में रामलला की प्रांट प्रतिष्टा का भी आपने विरोध करिया पूरे देश की जनता को मैं कहना चाहता हूँ, पांच साल का पार्लामेंट के अंदर कॉंग्रेस का इसाब किताब निकालिये, इन्हों ने पार्लामेंट के अंदर सोर सरावेवर बहीसकार की अलवा कुछ नहीं किया, हम भी विपक्स में रहें, दस साल तक बैठे, आगे अच्छा है, उसका समर्थन करते थे, और आपके ब्रष्टाचार को भी हमने उजागर किया, अगर आपने, क्योंकि ब्रष्टाचार है नहीं, बाहर जाना ही उचीच समझा, पित्रो, इंडी अलायंस, अहंकार से यूग, वो सहन ही नहीं कर सकते, वो ऐसा मानते हैं, कि दे परिवारों से आगे, वो सहन नहीं कर सकते, एक गरिब मा का बेटा, अदेश का प्रधानमंतरी बेन कर देश को चला रहा है, यह हंकार, उनको भारतिय जनता पार्टी के खिलाब खड़े, एक परिवारवादी राजकुमार, सारे के सारे ही खटा होकर, हमारा विरोध कर है, मोदी जी ने 40 से ज़्यादा नित्या बना कर इस देश को नित्यों के आधार पर चलाने का काम किया, मैं पुरी सुची बोलना नहीं चाहता मित्रो, पॉलिसी पेरालिसिस हो गया, ऐसी पुरी दुनिया मनमोहन सिंग सरकार को कहती थी, आज मोदी सरकार ने हर शेतर की 40 से ज जासन कैसा हो सकता है, उसका उदान पुरी दुनिया में रखने का काम, नरेंद्र मोदी जी में किया, और मित्रो, मैं और आप, हमारे नेता के वखान करे, पत्रकार भी कहेंगे, गमंडिया गटवंदन भी करेगा, आपको ऐसा ही करोगे, मगर मैं आज देश की जनता का भी दन्यवाद करताल करना चाहता हूं, आपने बार बार भारतिये जनता पार्टी को आसिरवाद देकर, मोदी जी को आसिरवाद देकर, अपना समर्थन करता है, आज देश के 70 राज्यों में, 17 स्टेट्स में, NDA की सरकार है, 58 प्रतिसत हिस्से पर, जिसमें 57 प्रतिसत आबादी है, वहाँ NDA का रूल है, गुजरात में हम लगातार 6 चुनाव जीते, मध्यप्रदेश में 21 सालों से साचन में हैं, गोवा में 3 बार जीते, उत्रप्र में 2 बार जीते, हरियाना में 2 बार जीते, अरुनाचल में 2 बार जीते, आसाम में 2 बार जीते, तुरुपुर्वा में 2 बार जीते, मनिपुर में 2 बार जीते, और 36 गड़ राजस्तान में भी 3 तीन टम तक मेंडेट मिला था, और फिर चोथा मेंडेट 36 गड़ राजस्तान की जनता ने दिया है बिहार महराश्ट मेगालाई नागालेन और सिक्किम वहाँ एंडिये को बार बार आशिरवाद मिला मित्रो यह जनादेश जो है वो मैं मानता हूँ मोदी जी का परिश्रम मोदी जी की नित्या मोदी जी के पर्फोमेंस पर 140 करोड की जनता का थपा है जो इंडिये लाइंस को नहीं विखाई भाई और बैनो मैं अंत में इतना कहना चाहता हूँ अभी अभी इंडिये लाइंस वाले के जो नेता है कॉंग्रेस पार्टी एक भारत जोड़ो यात्रा लेकर निकले है निवे दन तो आपके भारत तोड़ने के भारत जोड़ो यात् कर निकले मैं उनको कहना चाहता हूं किसी भी पार्टी के कारिक्रम और रादनितिक कारिक्रम वो पार्टी का परिचह करा ले कॉंग्रेस्ट पार्टी आजादी के बाद जितने भी आंदोलन की सत्ता में वापीस आने के लिए कि अधार्तिय जंता पार्टी का 1950 से इत्यास है ह के लिए किये सिध्धान्टों के लिए किये जनता के लिए सबसे पहले जम्मु कस्मीर के लिए सामा प्रसाद मुकर्जी सहीद हुए हमने 370 हटाने का अंदोलन किया गोवा बचाओ का अंदोलन भारतिय जनता पार्टी ने किया कच्छ का सत्यागर भारती ने जनता पार्टी किया गौश थिए पर प्रतिबन लगाने का अंदोलन जनसंग ने किया, आपात्काल के विरोध में हम लड़े, आसाम में गुशपेटियों के खिलाफ हमने पुरे देश को मोबिलाइज किया, राम जन्ममुवी का अंदोलन भी केवल और केवल भारतिये जनता पार्टी ने कि प्रस्टाचार के खिलाब अडवानी जी के नेत्रत में हमने आवाज उठाई तेलंगाना अंदोलन भी भारतिय जनता पार्टी ने किया और सबरी माला का अंदोलन भी भारतिय जनता पार्टी ने किया हमारी पार्टी ने कभी भी सत्ता प्राप्त करने के लिए अंदोलन नह पामने जाना है देश की जन्ता को स्पष्ट बताना पड़ेगा एक और ये परिवारवादी पार्टियां है और दूसरी और एक घरीब मा का बेटा इस देश का प्रधानमंट्री बना है आप किसको पसंद को एक और साथ साल से ब्रस्ट्राचार की घंगा जिस पार्टी से ब आग नहीं लगा ऐसे अन्हरेंद्र मोदी एक और तुरुष्ट्री करन की रादनिती करने वाला एक घमडिया गट बंदन है और दूसरी और राष्ट्र भक्ति और राष्ट्रबाद से ओत्रत भारतिये जन्ता पार्टी है आप इसको सिलोक करो एक और कुछ बनने के लिए आप और रल्टनिती में आये हैं और दूसरी और भारतमाता को सर्वस्व समर्पीत करकर पूरा जीवन देकर काम करने वाले प्यक्ती है एक एक और एक और हर साल तीन महीने विदेस में वैकेशन करने वाला नेतुतों है और दूसरी और तेईस साल से एक भी छुप्टी न देने वाला कर्टूत वाहन दोते हैं एक और दिसाविहिन रात दिती हैं दूसरी और युग द्रश्टा नेता के नेत्रुत में महान भारत की रचना को आगे बढ़ाने वाली भारतिय जंता पार्टी है देश की जंता को हमने बताना पड़ेगा घर गर जाना पड़ेगा मित्रो मोदी जी ने आजादी के अमरूत महोचसव के वर्स में हर भारतिय के मन में देश भक्ति की भावना जागरूत की हर युवा को आजादी के अंदोलन से वाकीब कराया है और 75 वर्स की सारी सिद्धिया इरिस्पेक्ट्य पार्टी देश की जन्ता के सामने रखी है और सबसे बड़ी बात आजादी के बाद जब अमरूत काल में सताबदी तक पहुंचेंगे तब महान बारत की रचना का संकल्प मोदी जी ने 140 करोड की जन्ता के मन में प्रत्यार उपन किया है बहुत बड़ी बात है एक सामुई मित्रो और संकल्प को सिद्ध करने का सामुई रुसार इतने बड़े देश में जागरूत कोई और ही कर सकता है मित्रोव हमारा नेता समवेदन शिल मोदी जी समवेदन सिल है हम सब जानते हैं, जनते की जनता की तकलिफों को चानते हैं, जनता की भावना को समत, एक युग जरस्टा नेता है, वो करमत है, कठोर, परिश्रम करते हैं, कठोर निने लेने बेबी, पीछे मूड कर नहीं देखते हैं, चीन के सामने सिना तान कर खड़े रहते हैं, और पाक उतने की विश्व मित्र की भारत की चबी भी हमारे नेता ने ही बनाई वैक्सिन के माध्यम से सो से ज्यादा देशों के कोरोना काल में उन्होंने बड़ा मात्रु शक्ति को बगवान की तरह भक्ती से पुझा करने वाला नेत्रुत्व बहुत सालों बात देश को मिला है नियम से नरेंद्र मोदी जी ले लिया और जाती की कल्पना जो सद्यों से इस देश में थी इसको समाप्त करकर घरीब युवा महिला और किसान इस चार वर्ग को समाहित करकर साच अर्थ में सम्विधान की स्पिरिट को मोदी जी ने नीचे उटा रहा है नीचे तक मैं मोदी जी दिपक की लौ की तरह है जो खूद जलकर अंधेरों को काटने का काम करते हैं जिस तरह से जिस तरह से दिपक की लौ कभी नीचे नहीं जा सकती उस तरह से मोदी जी का काम और विचार भी उद्वगती वार्ले हैं वो कभी नीचे की और नहीं आ सकते और मुझे व उद्वगती वाली सोथ, उद्वगती वाली करमट्ता और उद्वगती वाले परिश्रम से ही ये देश 2047 में महान भारत बनेगा, विक्सित भारत बनेगा और पूरी दुनिया गवरों से देखती रहेगी भारत मारत की जलहल होती हुई छबी को और सनमान करेगी एक और मेंडेट देश की जनता के सामने बड़ी विनम्रता के साथ मांगे कि हमारा उद्देश केवल और केवल 140 करोड की जनता की सेवा करना है और देश को महान करना है और वो केवल और केवल नरेंद्र मोधी जी कर सकते हैं और कोई नहीं सकते मित्रो इस प्रस्ताव को आप सभी लोग पूरे देश में लेकर घर-घर जाएंगे ऐसा मुझे विश्वास है अंट में फीर से एक बार दोनों हाथ उटाकर प्रचंड अवाज के साथ भारत मा का जाएकरा लगाएंगे बोले भारत